Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So guys, class twelfth के वेक्टर चैप्टर का एक इंपॉर्टेंट डेरिवेशन यहाँ हमारे सामने है और जिसमें हमें ये निकालना है कि अगर हमारे पास कोई टेट्राहेड्रन है तो टेट्राहेड्रन का हमको फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है हमको? टेट्राहेड्रन का हमको यहाँ पर फाइंड करना है सेंट्रॉइड। देखिए ट्रायंगल का सेंट्रॉइड एक अलग बात है, टेंड्र ट्रायंगल एक टू डी ज्योमेट्री है, ओके, या थ्री डी भी हो सकता है ट्रायंगल, ऐसा नहीं कि थ्री डी नहीं हो सकता, बट हमने जो पढ़ा है वो हमने टू डी फॉर्म में पढ़ा है। आप आपको यहाँ पे, आपको यहाँ पे जो फाइंड करना है वो इस टेट्राहेड्रन का सेंट्रॉइड आपको फाइंड करना है, ठीक है। अब समझिए कि एक्चुअली ये टेट्राहेड्रन कैसे आपको दिखाई देगा, इसके टोटल वर्टेक्स कितने हैं। तो इसके आपको यहाँ से कुछ समझ नहीं आ रहा होगा, बट आपको इसके चार वर्टेक्स हैं यहाँ पे। कितने वर्टेक्स हैं?
चार
ये देखिए एक वर्टेक्स आपका ये है और ये पीछे की तरफ है एक्चुअली। अब आप यदि इसको आगे फोकस करोगे तो आगे भी आपको दिखाई देगा और पीछे फोकस करोगे तो पीछे भी दिखाई देगा। सबसे पहले आपके पास में एक बेस ट्रायंगल है, पीछे की तरफ जो है आपके पास में क्या है वो एक बेस ट्रायंगल आपके पास दिया गया है, ठीक है ना। देखिए कुछ इस तरीके से मैंने बनाया इस डायग्राम को, वन बाई वन करके मैं आपको फोकस करता हूँ कि कैसे अपना टेट्राहेड्रन बना हुआ है, आपको तब समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हमारे पास एक ट्रायंगल था, बैक साइड में क्या था हमारे पास, एक ट्रायंगल था। अब इससे ज़्यादा पीछे नहीं जा सकता हूँ मैं। एक बैक साइड में हमारे पास कुछ ट्रायंगल था इस तरीके से, तो ये तीन वर्टेक्स थे। अब ये समझिए कि ये जो ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल की इस आर्म पर एक और ट्रायंगल है जो ज़मीन पर लेटा हुआ है इस तरीके से, ओके। ये लेटा हुआ है कहाँ पे? ज़मीन पर। ये देखिए ये ज़मीन पर लेटा हुआ है पीछे की तरफ। इसको मैंने वाइट कलर से बनाया है, ये मैंने इसको वाइट कलर से ज्वाइन कर दिया। क्लियर है? तो अब आपके पास देखिए ए बी सी तीन पॉइंट तो आपके पास है ही, है कि नहीं है बताइए। और एक चौथा एक पॉइंट जो आपको दिखाई नहीं देगा, एक्चुअली हमारा ये जो प्लेन है ये टू डी है जिस पर हम काम कर रहे हैं, मगर ये थ्री डी पीछे की तरफ है लेटा हुआ है ऐसे।
ठीक हाँ
क्लियर हो गया, समझ में आया? तो ये जो है बेटा, ये जो है यहाँ पे, ये इसका चौथा वर्टेक्स बन जाता है। क्या बन जाता है?
चार
चौथा वर्टेक्स। क्लियर हो गया ना?
क्लियर
ये इसका चौथा वर्टेक्स यहाँ पे इस तरीके से ये डी बन चुका है, ठीक है। अब देखिए इस वर्टेक्स का ये जो तीसरा जो ट्रायंगल है व्हाइट कलर में आपको दिख रहा है, इसका कोई ना कोई सेंट्रॉइड तो होगा, होता भी है, बिल्कुल होता है।
हाँ
अगर ये हमारे पास इस, बी ए पॉइंट का पोजीशन वेक्टर ए है बी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर वेक्टर बी है, सी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर वेक्टर डी है और डी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर यदि वेक्टर डी है। ओके, तो यदि इंडिविजुअली मैं देखूँ यहाँ पे तो इसका पोजीशन वेक्टर वेक्टर डी है, इसका बी है, इसका सी है, तो कहीं ना कहीं इसका सेंट्रॉइड होगा, जो हम पढ़ चुके हैं कि सेंट्रॉइड के जो पोजीशन वेक्टर होते हैं that is equal to B plus C plus D upon three. Yes और नो? तो मैंने मान लिया कि ये B plus C plus D upon three ये इसका सेंट्रॉइड है। ओके, इसके सेंट्रॉइड को मैं ई वेक्टर मान लेता हूँ। क्या मान लेता हूँ?
ई
ई वेक्टर। चलिए ठीक है, डायग्राम पे हम वापस आ जाते हैं, अपने जो नॉमिनेशंस है उनको हम पूरा दिखा देते हैं। यस, यहाँ तक मैंने बात की थी। तो मैंने इसमें क्या-क्या किया है, सबसे पहले ये ए पॉइंट है, इसका पोजीशन वेक्टर है वेक्टर ए, ये बी पॉइंट है, इसका पोजीशन वेक्टर है वेक्टर बी, ये सी पॉइंट है, इसका पोजीशन वेक्टर है वेक्टर सी, और ये डी पॉइंट जो पीछे की तरफ है, कहाँ है बेटा? पीछे की तरफ, इसका पोजीशन वेक्टर है वेक्टर डी। क्लियर है, आ गया समझ में? अब आप ये देखिए कि ए से आप एक साइड लेके आते हैं और इसको ये थोड़ा सा ये पीछे की तरफ से आएगी ये वाली साइड, या आगे की तरफ से आएगी, एक्चुअली आगे आएगी क्योंकि वो हिस्सा पीछे गया हुआ है। ये जो ट्रायंगल का हिस्सा है वाइट कलर का, ये कहाँ गया है? पीछे गया हुआ है। और ये इसके सेंट्रॉइड को ए से मिलाता हूँ, मतलब ऊपर बैठा था ए और नीचे ज़मीन में कुछ इस तरीके से इसका सेंट्रॉइड यहाँ पे बैठा हुआ था, तो ए से आपने इसको मिलाया, मिलाया कि नहीं मिलाया?
हाँ।
अब देखिए सिमिलरली यहाँ पर भी कोई ना कोई सेंट्रॉइड मिल जाएगा बेटा, एफ वाला मान लीजिए इस ट्रायंगल का, यस और नो, तो आप इसको भी मिला सकते हैं, मिला सकते हैं कि नहीं मिला सकते?
हाँ।
मिला सकते हैं यहाँ पे, तो ये मिल जाएगा ऐसे। तो ये जो आपके वर्टेक्स को सेंट्रॉइड से मिलाने वाली लाइन है, वर्टेक्स को किससे मिलाने वाली लाइन?
सेंट्रल।
सेंट्रॉइड में मिलाने वाली लाइन का जो कट पॉइंट होता है उसी को हम बोलते हैं centroid of the tetrahedron. क्या कहते हैं? Centroid of the tetrahedron. तो ये जो बेटा आपको ये पिंक कलर से दिखाई दे रहा है, that is called centroid of the tetrahedron. Clear हो गया?
क्लियर।
तो यहाँ पर ये जो है थ्री रेशियो वन में डिवाइड करता है, कौन? Centroid of the tetrahedron. किसको? वर्टेक्स को मिलाने वाली लाइन को, किससे? अपोजिट ट्रायंगल से, अपोजिट फेस के ट्रायंगल से। तो इसके अपोजिट फेस का ट्रायंगल ये बन रहा है। ओके, यहाँ वाले जो सी पॉइंट है, सी पॉइंट के अपोजिट फेस के ट्रायंगल का सेंट्रॉइड कहीं यहाँ पर मिलेगा, मिलेगा ना? तो जब इसको मिलाओगे तो ये भी डेफिनेटली यहाँ कहीं से जाएगा इस तरीके से। तो ये जो बन जाएगा आपके पास में, ये क्या बन जाएगा आपका? Centroid of the tetrahedron. Clear हुआ? अब आइए इसका डेरिवेशन हम करते हैं आपके लिए। तो डेरिवेशन करने के पहले हम एक लाइन लिख लेते हैं जो कि आपको एग्जाम में लिखना इंपॉर्टेंट होगी। वो लाइन है in क्योंकि हमारे पास जो टेट्राहेड्रन है इनिशियली उसका नाम क्या था? ए बी सी डी। क्या नाम था?
A B C D.
A B C D, ठीक है ना? क्लियर हो गया? आपको यदि केमिस्ट्री का मैं रेफरेंस दूं थोड़ा सा, तो आपको याद होना चाहिए कि केमिस्ट्री में जो सी एच फोर में चार कार्बन होते हैं, उन चार कार्बन की ज्योमेट्री टेट्राहेड्रन ही होती है, समझ गए?
हाँ।
और कार्बन उनके सेंटर पे बैठा रहता है, कार्बन एक तरीके से उनके कहाँ रहता है? सेंट्रॉइड पे बैठा रहता है। क्लियर है? तो ये देखिए जो, जो सॉरी चार कार्बन नहीं, चार हाइड्रोजन, एक पहला हाइड्रोजन यहाँ रहता है, क्लियर? चार वर्टेक्स है ना, एक देखिए इस तरीके से रहता है, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, क्लियर हो गया? और एक पीछे की तरफ से जो टीचर्स ऐसे दिखा देते हैं कि बेटा एक पीछे बैठा हुआ है, अब सामने तो उसको दिखा नहीं सकते बेचारे को, बोलो हाँ या ना।
हाँ।
यदि ये हाइड्रोजन है तो टीचर्स क्या करते हैं, एक पीछे से गैप मार देते हैं, ये लो भैया, मतलब ये, ये सेम प्लेन में, ये तीनों तो सेम प्लेन में है, मगर ये सेम प्लेन में नहीं है।
नहीं।
क्लियर हो गया? तो मतलब ये, ये, ये जो है सामने से तो ये ट्रायंगल बनाएंगे ऐसे देखा जाए तो, ये देखिए, बट ये ट्रायंगल नहीं बनाएगा, ये आपका क्या बनाएगा, इसको मिला दोगे तो ये टेट्राहेड्रन सा बन जाएगा। समझ में आ गया?
हाँ।
क्लियर हुआ?
क्लियर।
तो ये थोड़ी सी केमिस्ट्री मैंने यहाँ पे इन्वॉल्व इसलिए करी कि आपको और ज़्यादा क्लैरिटी आ जाए कि जब आप टेट्राहेड्रन पढ़ते हो, कार्बन, अ, मीथेन का जब आप हाइब्रिडाइजेशन पढ़ते हो तो वहाँ पे आपको बताया जाता है कि एक कार्बन है उसे चार हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, तो चार हाइड्रोजन की जो शेप होती है कुछ इस तरीके से टीचर्स आपको बताते हैं। तो तीन तो दिखते हैं मगर चौथे के लिए ऐसे डॉट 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 बना के शो कर देते हैं। समझ में आ गया?
हाँ।
Because वो थ्री डी में जाता है बैक साइड। एनीवे बच्चों, तो ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पे क्लियर कर ली। अब हम मेन थ्योरी लिख रहे हैं। क्या थ्योरी लिखेंगे इसमें, जो थ्योरी, जरूरी थ्योरी है वो लिखेंगे हम in tetrahedron hedron A B C D. जो हमारे पास टेट्राहेड्रन है वो क्या है, ए बी सी डी है ना। ए बी सी डी में हम किसके सेंट्रॉइड की बात कर रहे हैं, टेट्राहेड्रन के सेंट्रॉइड की। किसके सेंट्रॉइड की?
टेट्राहेड्रल।
हाँ, क्योंकि सेंट्रॉइड दो होते हैं, एक नीचे वाला ट्रायंगल जो बन रहा है उसका भी सेंट्रॉइड होता है और वो नीचे से जाकर के ऊपर वर्टेक्स से मिलता है, और फिर फाइनली जो निकल के आता है वो सेंट्रॉइड आपका निकल के आता है, जिसको हम जी बोल रहे हैं। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, जी बोल रहे हैं।
जी।
तो in tetrahedron A B C D centroid G divides, divides the line joining the vertex, the line joining the vertex of the tetrahedron to the to centroid of the opposite, to centroid of the opposite triangle in the ratio three S to one, three ratio one. Clear हो गया? ये थ्योरी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये क्या कह रहा हूं मैं एक बार आपको बता दूं। आपको याद होगा मैंने अभी आपको दिखाया कि सबसे ऊपर वर्टेक्स ए था, यस और नो। इसका पोजीशन वेक्टर क्या था? वेक्टर ए। क्लियर है? अब ये बेटा जा करके सामने वाले ट्रायंगल से मैच किया था, सामने वाले ट्रायंगल से नहीं, सामने वाले ट्रायंगल के सेंट्रॉइड से, यस और नो।
यस।
ये सेंट्रॉइड मैंने ट्रायंगल व्हाइट कलर का था तो मेरा सेंट्रॉइड भी किस कलर का होगा? व्हाइट कलर का। समझा दिया आपको समझने के लिए, बोलो क्लियर है, है ना?
क्लियर।
तो ये सेंट्रॉइड आपका व्हाइट कलर का ऐसा दिख रहा है, देखो ये सेंट्रॉइड है इसका, ओके। इसको ई भी कुछ भी मान लिया अपन ने। तो ये जो था ये अपने पास क्या था? ये था वेक्टर बी, ये है वेक्टर सी और ये क्या था? Vector D.
D.
क्लियर? तो ये जो अब जो फाइनली आपको जो क्या मिलेगा, सेंट्रॉइड मिलेगा, किसका? टेट्राहेड्रन का, वो यहाँ कहीं पर सपोज है, okay, that is called G point, G vector, that is called G vector.
G.
बेटा वो क्या मिलेगा, वो जो है किस रेशियो में काटेगा? थ्री रेशियो वन, मतलब तीन हिस्से ऊपर रहेंगे वर्टेक्स की तरफ और एक हिस्सा नीचे रहेगा ट्रायंगल की तरफ।
वन।
समझ में आ गया?
हाँ।
तो यहीं से हमारा प्रूफ निकलेगा कि कैसे हम इसको सेंट्रॉइड बनाएंगे। ओके, सेंट्रॉइड का वेक्टर, तो sorry this is point G, actually point G का वेक्टर बनेगा small G. Clear? Any problem बेटा?
नहीं।
चलिए अब देखिए यहाँ पे जो सबसे पहले हमको क्या करना है भाई, हमको सॉल्व तो करना है, तो सबसे पहले हमको ई का पोजीशन वेक्टर चाहिए कि ई का पोजीशन वेक्टर क्या होगा। तो सर ये तो हमने पढ़ा रखा भाई आपको, ई का पोजीशन वेक्टर क्या होगा आपको पता है, तीनों का सम का divide by three, so it will be vector B plus vector C plus vector D whole divide by three.
Plus C D. Three.
Clear? अब हम सेक्शन फॉर्मूला लगाने को तैयार बैठे हुए हैं क्योंकि हमारे पास सब कुछ पता है हमको, ये भी पता है, ऊपर वाला भी पता है, नीचे वाला भी पता है, ई भी पता है। तो लिखेंगे by using section formula, okay, position vector of G, position vector of G, तो I can say PV of G, capital G is equals to, देखो ऊपर का रेशियो थ्री है, so three multiply by position vector of point E ले लो या व्हाट एवर ई है ना बेटा, सी नहीं है, ई है ये, okay, three multiply by position vector of capital E, जो आगे जाके स्मॉल ई बनेगा क्योंकि वेक्टर को स्मॉल लेटर से इंडिकेट करते हैं, plus one times of position vector of A, point A, जिसका position vector small vector A है, upon three plus one, because as it is internal division here, so three plus one. Clear और not clear?
Clear.
Now just we have to place the value. Position vector of G become how much? Small g, small g vector equals to 3 times E vector का position vector equal to vector B plus C plus D by 3 plus 1 times of vector A upon 4. Cancel out each of them, 3 3, and we have finally the answer vector A 1 ja vector A. So I can write here vector A plus B plus C plus D whole divided by 4. So this is the position vector of the centroid of a what?
Tetrad
Tetrahedron, right? Centroid of the tetrahedron.
tetrad
Okay, आप इसको दूसरे से भी निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर आप दूसरा ट्रायंगल लेना चाहते हैं, ये वाला ट्रायंगल इधर वाला, तो इसमें भी निकाल सकते हैं, बट यहाँ पे थोड़ा चेंज हो जाएगा। यहाँ पे बी सी डी आ रहा था, यहाँ पे ए सी डी आएगा। क्या आएगा?
A C D.
ए सी डी। और फिर थ्री रेशियो वन मल्टीप्लाई, फिर वन का मल्टीप्लाई आपका बी के साथ होगा। किसके साथ होगा? बी के साथ, because आप जो ज्वाइन करोगे लाइन वो बी से लेके ज्वाइन करोगे कहाँ तक? इसके सेंटर तक, ट्रायंगल के सेंट्रॉइड तक, ठीक है। सो आप किसी भी मेथड से निकाल सकते हैं, but every time you will have the answer vector g equal to a plus b plus c plus d upon 4. Done, that's it.